Hello friends, welcome back to my channel. So guys, तो आज हम सीखेंगे इस वीडियो में step by step HD makeup tutorial. So winter में HD makeup कैसे करते हैं, उसके लिए हमें कौन सा बेस या फाउंडेशन यूज़ करना होता है, तो डिटेल्स में पूरी वीडियो देखना, तभी आप लोग को समझ में आएगा। तो आप ये ब्राइड्स को भी ये वाला लुक दे सकते हो, आप वेडिंग पार्टी के लिए भी आप तैयार हो सकते हो। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज का वीडियो और देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम अपने हेयर्स को अच्छे से सिक्योर कर लेंगे ताकि हमें makeup करने के दौरान कोई डिस्टर्बेंस ना हो। और अपने फेस को मैं बहुत अच्छे से क्लीन कर ली हूँ। आप चाहो तो फेस वॉश से क्लीन करो, आप चाहे तो क्लींजिंग मिल्क से क्लीन करो, आप चाहे तो वेट वाइप्स जो आते हैं उनसे आप क्लीन कर सकते हो। तो तीन तरह से क्लींजिंग आप कर सकते हो। तो उसके बाद मैं यहाँ पे रोज़ वाटर स्प्रे कर रही हूँ एज अ टोनर। ये टोनर का काम करता है जो, और ये हमारे स्किन का जो पीएच लेवल होता है ना, वो बहुत अच्छे से मेंटेन करता है। सो, उसके बाद हमें लगाना है मॉइस्चराइज़र। जैसे कि अभी विंटर सीज़न चल रहा है तो ड्राई स्किन सबकी ड्राई स्किन ही हो जाती है विंटर सीज़न में। तो सेटाफिल का ये मॉइस्चराइज़र ना बहुत ज़्यादा अच्छा है। सो अफोर्डेबल भी है एंड बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे से हाइड्रेट कर देता है आपके स्किन को। और उसके बाद जब हमारा मॉइस्चराइज़र बहुत अच्छे से जब सूख जाएगा तब जाके हमें यहाँ पे अप्लाई करना है प्राइमर। अगर हम सूखने नहीं देंगे डायरेक्टली, अगर सारे प्रोडक्ट लगाते चल जाएंगे तो हमारा makeup बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा, पैची सा दिखने लग जाएगा। तो यहाँ पे जितने भी प्रोडक्ट आप लगाएंगे बहुत अच्छे से उसको ड्राई होने देना है, तभी जाके हमें दूसरा प्रोडक्ट लगाना है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे पर्पल ब्रांड का ग्लो प्राइमर यहाँ पे लगा रही हूँ और इसमें 24 कैरेट गोल्ड पार्टिकल्स हैं और एक शाइन भी ऐड करता है और हमारे जो पोर्स होते हैं उनको मिनिमाइज़ करता है। उसके बाद मैं यहाँ पे करेक्शन कर रही हूँ। यह है क्राइलोन का 303 सुप्रा का कलर करेक्टर है, ऑरेंज कलर का। ऑरेंज कलर का करेक्टर क्या काम करता है, ये आपके स्किन में जो अनइवन स्किन है ना, जो पिगमेंटेशन वगैरह है, डार्क सर्कल्स वगैरह, इनको बहुत अच्छे से ये ऑरेंज कलर जो है ना कवर कर लेता है। इस तरह से जहाँ जहाँ पे हमारे अनइवन स्किन है इस तरह से हम लगा के बहुत अच्छे से ब्यूटी ब्लेंडर से बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। सो, अगर आपके फेस पे पिंक कलर के मार्क्स हैं तो आप वहाँ पे ग्रीन कलर का करेक्टर यूज़ करेंगे और ग्रीन कलर का करेक्टर ना वो रेडनेस को हाइड कर देता है एंड डार्कनेस के लिए आप ऑरेंज कलर का करेक्टर यहाँ पे यूज़ करोगे। तो इस तरह से हमें ब्यूटी ब्लेंडर लेना है। ब्यूटी ब्लेंडर को बहुत अच्छे से एंड गीला करके उसको अच्छे से सुखा लेना है। बिल्कुल डैम होना चाहिए, ना ज़्यादा गीला हो ना ज़्यादा सूखा हो, बिल्कुल डैम ब्यूटी ब्लेंडर हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, तभी जाके बहुत अच्छे से फ्लॉलेस हमारा बेस जो है ना ब्लेंड होगा। इस तरह से बहुत अच्छे से हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे, कवर कर लेंगे गाइस।
सो, यहाँ पे मैं फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ एले गर्ल का pro coverage HD foundation है ये। इल्यूमिनेटिंग फाउंडेशन है, बहुत अच्छा है, ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छा है। एंड विंटर में uh, सभी की स्किन ड्राई हो जाती है तो ये वाला फाउंडेशन आप यूज़ कर सकते हो। ये वाला फाउंडेशन से अगर आप ब्राइडल मेकअप करोगे तो बहुत ही अच्छा बेस बनेगा। सो ये ब्राइडल को भी दे सकते हो, बड़े बड़े मेकअप आर्टिस्ट भी इस फाउंडेशन का यूज़ करते हैं। एंड इसका जो प्राइस है एंड ट्वेल्व हंड्रेड है, मतलब बारह सौ का ये फाउंडेशन है। एंड अगर आप ऑनलाइन लेते हो तो आपको सौ दो सौ का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है, आप देख पा रहे होंगे। एंड इसका शेड मैं बता देती हूँ, ये है वेज। एंड मेरे स्किन पे ये बहुत अच्छे से जा रहा है, आप देख पा रहे होंगे, बिल्कुल मेरे स्किन टोन का ही है। तो अगर आप ना ज़्यादा फेयर हो ना ज़्यादा आपकी डार्क स्किन है, मीडियम स्किन है, टोन है, तो आप ये वाला फाउंडेशन ले सकते हो। इसका शेड है वेज, तो आप ये ले सकते हो। तो आप देख रहे होंगे ईजिली ब्लेंड हो जा रहा है ये वाला फाउंडेशन, बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जा रहा है ये। और एक डुईनेस भी दे रहा है आपके फेस पे, एक ग्लो भी दे रहा है। और ये केकी केकीनेस नहीं लगता है, बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है। फर्स्ट टाइम मैं इसको यूज़ की थी गाइस, बहुत ही अच्छा मेकअप हुआ था, बहुत ज़्यादा अच्छा हुआ था। तो अगर आप कोई अच्छा फाउंडेशन HD foundation ढूंढ रहे हो जो ड्राई स्किन पे जाए, तो ये वाला एलीगल का HD foundation बहुत अच्छा है। तो आप देख पा रहे हो कितना ईजिली एक ही लेयर मैंने लगाया है, बहुत अच्छे से ये ब्लेंड हो गया है और ये इसकी कवरेज बहुत अच्छी है। मेरी स्किन का एग्जैक्ट बिल्कुल मैच हो रहा है, आप देख पा रहे होंगे। सो, इसी तरह से मैं अब दूसरी तरफ भी अच्छे से अप्लाई कर लूँगी फाउंडेशन को लेके। अगर आप ब्राइडल मेकअप के लिए ये वाला फाउंडेशन लेना चाहते हो तो बहुत अच्छा फाउंडेशन है। सो HD मेकअप निकल के आएगा ब्राइड्स के लिए, बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सो इससे पहले मैं बहुत ज़्यादा फिटमी का फाउंडेशन यूज़ करती थी एंड ओलिविया से भी मैंने मेकअप बहुत ज़्यादा क्रिएट किया है, बट फर्स्ट टाइम मैंने इतने महंगे प्रोडक्ट का, इतने महंगे फाउंडेशन का यूज़ कर रही हूँ और बहुत अच्छा फील हो रहा है मुझे। सो इसका प्राइस ट्वेल्व हंड्रेड है गाइस, तो आपको डिस्काउंट सौ दो सौ का डिस्काउंट मिल जाएगा, तो हज़ार नौ सौ तक का ये आपको फाउंडेशन मिल जाएगा। बहुत अच्छा फाउंडेशन है। सो आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छा ग्लो आ रहा है। सो ये आपके बेस को डुईनेस देता है बहुत अच्छे से। ये हाइड्रेटिंग फाउंडेशन है, तो आप ले सकते हो, ड्राई स्किन वाले से ले सकते हैं। अगर आपकी स्किन कॉम्बिनेशन है तो आप सोचेंगे मैं कौन सा फाउंडेशन यूज़ करूं, तो कॉम्बिनेशन स्किन वाले ना थोड़ा सा मैट फाउंडेशन उसमें मिक्स कर लीजिए, थोड़ा सा ये एल्यूमिनेटिंग फाउंडेशन जो हाइड्रेटिंग फाउंडेशन होता है ना, डूइनेस वाला फाउंडेशन, तो इसको आप मिक्स, दोनों को मिक्स करोगे ना तो आपके कॉम्बिनेशन स्किन वाले के लिए परफेक्ट फाउंडेशन शेड बन जाएगा। तो इस तरह से आप यूज़ कर सकते हो। तो मैंने बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लिया है नेक एंड ईयर्स के आसपास और इस तरह से। अब मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी का कंसीलर यूज़ कर रही हूँ जो मेरे स्किन टोन से टू शेड लाइटर है।
इस तरह से जिस जिस पार्ट को हमें हाईलाइट करना है, जिस पार्ट को हमें उभारना होता है, वहाँ पे हम कंसीलर का यूज़ करते हैं। सो कंसीलर ये है स्विस ब्यूटी का, बहुत अच्छा कंसीलर है ये। सो गाइस ये वाला कंसीलर आपको ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों जगह मिल जाएगा, ईज़िली मिल जाएगा। सो मैंने इसको ऑफलाइन ही लिया था, जाके कॉस्मेटिक शॉप से लिया था, तो ईज़िली कहीं भी मिल जाएगा ये वाला। तो इस तरह से हमें बहुत अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। ब्लेंड ब्लेंडिंग की डायरेक्शन आप देख पा रहे होंगे, इस तरह से हमें कंसीलर को ब्लेंड करना है। सो गाइस कंसीलर की ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से हो चुकी है। उसके बाद मैं यहाँ पे कॉन्टूर का यूज़ कर रही हूँ, जो एन वाई बे का ये स्टिक कॉन्टूर है। सो, इस तरह से हमें जिस पार्ट को हमें कट करना है वहाँ पे हम कॉन्टूर करेंगे इस तरह से। तो मैं अपने चिक को थोड़ा सा शार्प दिखाना चाहती हूँ, तो इस तरह से हम कट करेंगे। नोज को थोड़ा सा शेप में लाने के लिए यहाँ पे हम कॉन्टूर करेंगे। फोरहेड मेरा थोड़ा सा बड़ा आप देख पा रहे होंगे है, तो वहाँ पे हल्का सा मैं इस तरह से कॉन्टूर करूँगी। तो इस तरह से हम फिंगर से ब्लेंड कर लेंगे। आप चाहो तो कोई छोटा सा ब्रश ले सकते हैं, या फिर आप ब्यूटी ब्लेंडर से भी इसको इस तरह से ब्लेंड कर सकते हो। तो इस तरह से मैं फिंगर से ब्लेंड कर रही हूँ, तो मेरे नोज़ पे एक शार्पनेस आ गई है, आप देख पा रहे होंगे। और यहाँ पे चिक पे भी एक शार्पनेस आ गई है। चिक जो मेरा है ना थोड़ा पतला स्लिम दिखने लग गया है, तो इस तरह से कॉन्टूर आप कर सकते हो। तो इसीलिए कॉन्टूर किया जाता है। सो, उसके बाद गाइस मैं यहाँ पे स्टिक की की ब्लशर अप्लाई कर रही हूँ। और ब्लशर मैंने ब्रश से एक फ्लफी ब्रश लिया है, उसको ऊपर की डायरेक्शन में ले जाके इस तरह से मैंने अप्लाई कर लिया है। दोनों साइड मैंने अप्लाई कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे ब्लू हेवन का ये लूज़ पाउडर है गाइस, एंड इसका जो प्राइस है ना वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ ओनली है। बहुत ही अच्छा है। इसका जो शेड है नेचुरल है, हर स्किन टोन पे बहुत अच्छे से जाएगा। सो ये आपके बेस को बहुत अच्छे से सेट कर देता है, आपके मेकअप को बहुत अच्छे से ये लॉक कर देता है। एंड इसमें गाइस कवरेज नहीं होता, बट आपका जो फाउंडेशन बेस कुछ भी लगाया है ना आपने, बहुत अच्छे से ये लॉक कर देता है और ये लॉन्ग लास्टिंग भी दिखाता है आपके मेकअप को। सो, मैंने पाउडर को जहाँ पे ब्लशर अप्लाई किया वहाँ पे नहीं लगाया है, क्योंकि वो पाउडर ब्लशर था तो वहाँ पे अच्छे से वो लगा लिया है मैंने। बाकी सारी एरियाज़ में मैंने पाउडर लगा लिया है, बाकी जहाँ पे ब्लशर लगाया वहाँ पे पाउडर नहीं लगाया मैंने। उसके बाद मैं यहाँ पे अपना ब्राउज़ फिल करूँगी। सो, इसके लिए मैंने एक स्पूली ब्रश लिया है। इस तरह से पहले हम कॉम करेंगे सो, उसके बाद मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी का ये आई शेडो पैलेट है, इसमें से मैंने ब्राउन शेड को पिक किया है। अब इससे मैं अपने आईब्रो को शेप दूंगी इस तरह से एंगल ब्रश से, आप देख पा रहे होंगे इस तरह से मैं शेप दूंगी, बिल्कुल नेचुरल लगेंगी अगर आप ये ब्राउन शेड से अपने आईब्रो को इस तरह से शेप देंगे तो। सो, आप सोच रहे हो कि मेरे पास तो ब्राउन आई शेडो नहीं है तो मैं कैसे अपने ब्राउज़ को फिल करूंगी, तो आप आईब्रो पेंसिल ले सकते हो, वो भी ब्राउन कलर में मिल जाएगी। स्विस ब्यूटी की बहुत अच्छी आईब्रो पेंसिल आती है, आप वो ले सकते हो। नहीं तो आप ब्राउज़ किट ले सकते हो, आईब्रो किट आती है तो आप उससे भी अपना आईब्रो फिल कर सकते हो। सो, आप देख पा रहे होंगे मैंने ब्राउज़ को फिल कर लिया, बिल्कुल नेचुरल लग रहा है। उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे लाइट मरून शेड लिया है। सो, उसको मैं कट क्रीज एरिया पे इस तरह से ब्लेंडिंग करते हुए अप्लाई करूँगी एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से। इस तरह से मैं लगा लूँगी दोनों आइज़ में। और उसके बाद मैंने यहाँ पे डार्क मरून शेड लिया है, उसको मैं कॉर्नर में इस तरह से अप्लाई करूँगी। तो दोनों कॉर्नर में मैं इस तरह से लगा लूँगी। तो ये जो मेरा आई मेकअप लुक आएगा ना, ये हेलो आई मेकअप की तरह ही लगेगा। सो ये ब्राइडल वगैरह के लिए बहुत ही अच्छा आई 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 मेकअप है, तो आप ये दे सकते हो अपने ब्राइड्स को। अगर आप हैवी मेकअप कर रहे हो तो भी आप ये वाला आई मेकअप कर सकते हो। तो आप देख पा रहे होंगे तो मेरी जो आई आइज़ ना बिल्कुल डीप सी लग रही है। तो दोनों आइज़ में मैं बिल्कुल किनारों पे इस तरह से लगा लूँगी और उसके ऊपर मैं लगाऊंगी शिमर शेड लगाऊंगी। और ब्लेंडिंग बहुत अच्छे से करनी है ताकि एक दूसरे का जो कलर है ना बिल्कुल अच्छे से मर्ज हो जाए, अलग अलग सा ना दिखे कि कुछ मैंने अलग सा अप्लाई कर लिया है। तो ब्लेंडिंग पे हमें ज़्यादा ध्यान देना है, जितना अच्छा हमारी ब्लेंडिंग होगी ना उतना अच्छा हमारा मेकअप आएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे शिमर शेड लिया है, गोल्डन है ये, तो इस तरह से मैं आई बॉल पे ही लगाऊंगी, सिर्फ बीच में ही लगाऊंगी। तो आप देख पा रहे होंगे मेरी आई कितनी डीप लग रही है। तो इस तरह से आप आई शेडो लगा सकते हो, स्पेशली अगर ये ब्राइड्स के ऊपर आप करोगे ना आई मेकअप बहुत सुंदर लगेगा।
उसके बाद मैं यहाँ पे ली हूँ मेकअप फिक्सर, एक फ्लफी ब्रश ली हूँ। मेकअप फिक्सर को अच्छे से, मेकअप फिक्सर से बहुत अच्छे से गीला किया है ब्रश को और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ग्लिटर पिक किया है। हल्के हाथों से पिक करना है और वहाँ पे प्लेस कर देना जहाँ मैंने गोल्डन शिमर शेड अभी अप्लाई किया है। तो ये ना आई मेकअप बहुत ही प्यारा लगेगा हल्का सा इसमें से जब शाइन आएगा तो। उसके बाद मैं यहाँ पे पेन आईलाइनर लगा रही हूँ। आप चाहो तो जेल आईलाइनर लगा सकते हो, बट जिनको ना लाइनर लगाने में प्रॉब्लम होती है ना तो ये पेन वाला आईलाइनर लगा सकते हो। और लगाने के बाद तुरंत ही ड्राई हो जाता है, तो इधर उधर लगने की इसमें झंझट नहीं है। तो लाइनर को कैसे लगाना है, सबसे पहले हमें सेंटर से स्टार्ट करना है। सेंटर में सबसे पहले हम लाइनर को लगाएंगे, उसके बाद हम दोनों कॉर्नर में इस तरह से लगा लेंगे। बहुत ईजिली इस तरह से लाइनर लग जाता है। सो, मैंने दोनों आइज़ में बहुत अच्छे से लाइनर की एप्लीकेशन कर ली है। अब उसके बाद मैंने यहाँ पे स्विस ब्यूटी का ये मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ। इस तरह से हमें मस्कारा को अप्लाई करना है। सो मस्कारा अप्लाई करने के बाद मैं यहाँ पे फेसेस कनाडा का लॉन्ग लास्टिंग काजल यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ इस तरह से। और ये काजल बहुत अच्छा है, जब तक आप इसे निकालोगे नहीं तब तक ये नहीं निकलता है। वाटर प्रूफ है, लॉन्ग लास्टिंग है ये। और मैंने लिया है यहाँ पे डार्क मरून शेड। सो जहाँ मैंने काजल लगाया हल्का सा, वहीं से आई शेडो लेके मर्ज कर दूँगी। काजल और आई शेडो दोनों इस तरह से मिक्स कर दूँगी। और उसके बाद मैं यहाँ पे न्यू गर्ल्स की पैलेट से मैंने हाइलाइटर लिया है और हाईलाइट एरिया पे इस तरह से मैं हाइलाइटर लगा लूँगी। सो गाइस, लिपस्टिक के लिए मैंने यहाँ पे लिप क्रियोन्स लिया है। ग्लैम ट्वेंटी वन का ये लिप क्रियोन्स है, पर्पल कलर का है। मैं थोड़ा इसमें यहाँ पे पिंक कलर को इसमें मिक्स करूँगी तो ये बहुत अच्छा एक प्यारा शेड बन जाएगा। तो एक लिक्विड लिपस्टिक है और एक है क्रीम। सो ये जो क्रियोन्स है ना, ये क्रीम, इसका जो टेक्सचर है क्रीम लगाने के बाद ये भी मैट हो जाता है। तो दोनों को इस तरह से मैं मिक्स करके एप्लीकेशन करने वाली हूँ।
सो, यहाँ पे मैंने लिपस्टिक की एप्लीकेशन कर लिया है। इस तरह से आप देख पा रहे होंगे makeup कितना प्यारा लग रहा है। आई मेकअप स्पेशली बहुत ही प्यारा लग रहा है। उसके बाद मैं यहाँ पे स्विस ब्यूटी का ये फेक आई लेसेस यहाँ पे लगा रही हूँ मैं। और ये लेसेस थ्री डी में है, बहुत ही अच्छा इफेक्ट आता है इसका, ब्राइड्स के लिए बहुत अच्छा है ये। फेक आई लेसेस ले सकते हो। तो इस तरह से मैंने ग्लू लगा लिया है, ये आई का ही ग्लू है। एंड इस तरह से लगा के आपको नाइन्टी परसेंट तो सूखने ही देना है ग्लू को, तब जाके आपको लगाना है, तब बहुत अच्छे से लगेंगी। सो कॉर्नर से ना बहुत जल्दी निकलने लग जाती है, तो कॉर्नर पे ना बहुत अच्छे से लगा लेना है दोनों कॉर्नर पे। और जब 95 परसेंट नाइन्टी परसेंट जब ग्लू सूख जाएगा तब जाके हमें इस तरह से लगा लेना है। तो ये जब तक आप निकालोगे नहीं तब तक नहीं निकलेगी, बहुत अच्छे से ये लग जाएगी। इस तरह से आप फेक आई लेसेस लगा सकते हो। सो, जो दोनों कॉर्नर होते हैं ना वहाँ से जल्दी निकलने लग जाती है, तो वहाँ पे बहुत अच्छे से आपको दबा दबा के चिपका देना है बहुत अच्छे से। तो यहाँ पे बहुत अच्छे से लग चुकी है और आप देख पा रहे होंगे कितनी सुंदर लग रही है ना आईज। लेसेस लगाने के बाद हमारा पूरा लुक ही चेंज हो जाता है। तो मैं इस तरह से दूसरे आईज़ में भी लगा लूँगी। सो, मैंने दोनों आईज़ में लगा लिया है, लुक बिल्कुल चेंज हो गया है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे गोल्डन कलर की ज्वेलरी डाल दी है और इस तरह से। और यहाँ पे मैं हेयर स्टाइल बिल्कुल सिंपल रखने वाली हूँ। मैंने पफ बनाया है आगे से ले जाके और टीकों को फिक्स कर लिया है इसमें। उसके बाद पीछे मैं एक बन बना लूँगी सिंपल सा। और थोड़ा सा आप इस तरह से पुलिंग कर देंगे ना तो आपके जो हेयर स्टाइल का लुक है ना थोड़ा सा इन्हेंस हो जाएगा, प्यारा सा लगेगा इस तरह से।
सो, यहाँ पे मैंने बन बना लिया है पीछे बिल्कुल सिंपल सा। तो आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग आप अपना हेयर स्टाइल बना सकते हो, आपको कैसा चाहिए। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे बिंदी अप्लाई कर ली है पर्पल कलर की और यहाँ पे मेरा फाइनल लुक आप देख पा रहे होंगे। मेकअप फिक्सर मैं यहाँ पे नहीं यूज़ की हूँ क्योंकि मुझे सिर्फ makeup को दिखा के हटाना है। और अब अगर आप bridal makeup look कर रहे हो, हैवी मेकअप लुक कर रहे हो, पार्टी के लिए कर रहे हो, आप चाहते हो कि पाँच से छः सात आठ दस घंटे तक टिका रहे, तो आपको मेकअप फिक्सर ज़रूर लगाना है। आप कोई सा भी मेकअप फिक्सर लगा सकते हो, ये आपको makeup को लॉन्ग लास्टिंग बनाएगा एंड एक ग्लो भी ऐड करेगा उसमें। तो यहाँ पे मैंने मेकअप फिक्सर नहीं यूज़ किया, फिर भी मेरा makeup आप देख पा रहे हो कितना ग्लोई ग्लोई सा दिख रहा है और कहीं से भी केक ही नहीं लगा है। तो ये होता है HD makeup. सो तो आप लोग को समझ आ गया होगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये मेरा makeup लुक कैसा लग रहा है। बहुत मेहनत से मैंने ये लुक किया है गाइस, रात को दो बजे जग के मैंने ये makeup लुक क्रिएट किया है आप सबके लिए। और थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगी हो मेरी वीडियो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे और वीडियोस देखने के लिए। सो गाइस आप कमेंट करके बता सकते हो कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे मैं लेके आऊँ, कौन सा लुक देखना है एंड कौन सा Foundation का रिव्यू आप देखना चाहते हो, कौन से Foundation से मैं नेक्स्ट जो makeup लुक लेके आऊँ, कौन से Foundation से makeup करूँ आप सबके लिए, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा गाइस ये वीडियो को। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।